जैशी राम, नमस्कार, मैं है सुप्रिया भटनागर इस बार सावन में रहेंगे पांच सोम बार सावन मास भगवान महादेव का अशिरवात पाने का मास है शुप पुरान के नुसार इन दिनों में भगवान चंकर के आरादना करने से कष्टो का नाश होता है और सभी मनुकामनाय पूरी होती है इस बार सावन मास में कई शुप सहयोग भी बन रहे हैं इन विशेश योगों में शिवाराधना करने से शुप फलों की प्राप्ति होगी हम भगवान महादेव से लंबी आयू, अच्छी सेहत और सुख संपत्ति का वर्दान भी राप्त कर सकते हैं सावन मास का प्रारम 6 जुलाई सोंबार को होगा और समापन भी सोंबार के दिन तीन अगस्त को ही होगा सावन मास भगवान शंकर के साथ मापारवती को भी समर्पित है विवाहित महिलाएं अपने विवाहिक जीवन को सुख में बनाने और अविवाहित महिलाएं अच्छे वर के लिए भी सावन में शीवजी कबरत रखती है शावन मास में बेल पत्र से बगवान भोले नात की पूजा करना उन्हें जल चडाना अती फलदाई माना गया सावन के महीले में प्रकृती से भी गहरा संबत है क्योंकि इस माह में वर्षा रितू होने से संपून धर्ती बारिश से हरी भरी हो जाती है शावन के 52 मास में शिव भक्तों के द्वारा कावड यात्रा का अयोजन किया जाता है लाकों शिव भक्त देव भूमी उत्राखंड मिस्तित शिवनगरी हरिद्वार और गंगोतरी धाम की यात्रा करते हैं जो तिरलेंग श्री महाकाल मंदिर में श्रावन की शुरुवात इस बार सुमबार के दिर होने से पहले ही दिन भगवान महाकाल की सवारी निकलेगी श्रम चार वजे ही शाहि ठाट बाट की साथ अवंतिका नात का नगर भ्रहमन शुरू होगा पर कुरोन संक्रमन के चलते भगतों के शामिल होने पर पतिबंध रहेगा प्रशासन ने भगतों से घर में रहकर ही तीवी और मोबाईल फोन पर सवारी के दर्शन करने का अनरोद किया है अट्या धुनिक 25 कैमरों से सवारी का सीधा प्रसारन किया जाएगा पहली बार भगतों को सवारी का आँखों देगा हाल बताने के रिवस्ता भी की गई है सावनमास अती शुब मारोध है कि देश इस समय कोरोना संकट से गुजर रहा है साथ ही पड़ोसी भी आँखे दिखा रहे है तो हम सब को भगवान से मानसिक प्राथना भी करनी चाहिए और अपने देश को इस संकट से बचाने के लिए उनसे कोई न कोई करबध प्राथना अवश्य करनी चाहिए और मुझे पूरा विश्वास है कि हमारी प्राथनाएं जरूर पूरी होंगी जैशी राम, नमस्कार